हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास कोई सी भी Android TV है और आप उसमें Screen saver को ऑफ करना चाहते हैं या फिर ऑन करना चाहते हैं तो वो कैसे करें। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो स्क्रीन है यहाँ पर Screen saver लगा हुआ है, तो यहाँ पर अलग अलग इमेज थोड़ी थोड़ी देर में चेंज होती रहती है। तो इसे लगाने के लिए या बंद करने के लिए आपको सेटिंग्स में जाना है। अपनी टीवी की रिमोट से अपनी टीवी की सेटिंग्स में चले जाएं और डिवाइस प्रेफरेंसेस आपको दिखाई देगा, इस पर आ जाएं। इसके बाद आप नीचे आए, यहां पर आपको नजर आ जाएगा Screen saver, इस पर क्लिक करें और इसे ओपन कर लें। तो Screen saver Backdrop यहां पर आप ऑफ कर सकते हैं अगर आपको Screen saver off करना है, Backdrop पे रख सकते हैं, या अगर आपको कलर्स वाले Screen saver चाहिए तो वैसे भी रख सकते हैं। ठीक है, अपनी मर्जी से सेलेक्ट करें। यहां पर ऑप्शन है when to start, यानी कि अगर आप टीवी यूज नहीं कर रहे हैं, आपने होम स्क्रीन पर रख के उसे छोड़ दिया है, रिमोट से आपने पांच मिनट तक कोई भी बटन नहीं दबाया है, तो ऑटोमेटिक यहां पर वो इमेजेस स्क्रीन सेवर्स आ जाएंगे। तो आप कितने टाइम बाद उसे आना चाह आने देना चाहते हैं यहां पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद पुट device to sleep, आप चाहें तो कुछ नहीं काम कर रहे, कुछ देख नहीं रहे टीवी में, तो यहां पर आप स्लीप का भी ऑप्शन सेट कर सकते हैं, अपने आप आपकी टीवी ऑफ हो जाएगी। और यहां पर आप देख सकते हैं आपको किस किस तरीके के स्क्रीन सेवर्स नजर आएंगे। तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं डेमो। थोड़ा सा क्लिक करें और देख लें, यहां पर थोड़ा सा दो सेकंड का वेट होगा, बंद करके वापस से ऑन होगी और यहां पर आपके स्क्रीन सेवर्स आपको नजर आ जाएंगे। ये पांच से दस सेकंड में अलग अलग स्क्रीन सेवर यहां पर चेंज होते रहते हैं। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। Techsore को सब्सक्राइब कर दें।